अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मेथी की ऐसी नई रेसिपी जो आपने कभी नहीं खाई होगी। एक ही तरह की methi ki sabji खा के अगर आप बोर हो चुके हो तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मेथी के कितने फ़ायदे हैं ये तो हम सबको पता ही है, इसलिए हमें कोशिश करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा मेथी को हम किस तरह से अपनी फैमिली को कंज्यूम करवाएं। तो चलिए एक नई कोशिश करके देखते हैं। सब में पहले हमने मेथी के पत्ते पत्ते तोड़ लिए हैं। इसे हमने खुले पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है ताकि जो भी मिट्टी वगैरह इसमें होती है वो आसानी से निकल जाए। उसके बाद हमने इसे इस तरह से बारीक कट कर लिया है। अब इसमें से एक मुट्ठी मेथी मैं साइड में निकाल लूँगी, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। और बाकी के मेथी में हम वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। ऐसा करने से कुछ ही देर में मेथी भी हमारी सॉफ्ट हो जाएंगी और बाइंडिंग भी कम लगेगा। नमक को मेथी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे साइड में रखेंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। इस तरफ मैंने एक कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। पाँच से छः लहसुन की कलियों को बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। एक मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे और इसके साथ हम यहाँ पर हींग भी ऐड करेंगे। लहसुन और ज़ीरा जब अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसमें मीडियम साइज़ की बारीक चॉप्ड की हुई प्याज को ऐड करेंगे। प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाते। बहुत भी ज़्यादा हमें इसे गोल्डन फ्राई नहीं करना है। प्याज जब हल्के से सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें दो क्रश की हुई मिर्ची को ऐड करेंगे। आप चाहो तो हरी मिर्ची को बारीक कट करके भी ऐड कर सकते हो। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा एडजस्ट कर लीजिएगा। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। टमाटर को हमने रफली चॉप्ड करके ग्राइंडर जार में पीस लिया है। प्याज के साथ टमाटर को मिक्स करेंगे।
टमाटर के साथ ही में।
अब यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून धनिया powder, one teaspoon red Kashmiri chilli powder, one fourth teaspoon हल्दी ऐड करेंगे। इन्हें मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएंगे। जब ये मसाले थोड़े से फ्राई हो जाए, साइड से ऑयल छूटने लगे, तब हम इसमें तब हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे ताकि हमारे मसाले जले ना, और इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे। फिर दूसरी तरफ आ जाएंगे हम अपनी मेथी की तरफ। ये देखिए मेथी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें एक कप बेसन ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने दो से तीन लहसुन की कलियों को और दो हरी मिर्चियों को क्रश करके ले लिया है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। नमक हम यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून ऐड करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने पहले मेथी में नमक ऐड किया हुआ है। वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे, half teaspoon red Kashmiri chilli powder add करेंगे, वन टीस्पून अजवाइन को हाथ से क्रश करके ऐड करेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आएगा।
वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादातर इसे मिक्स करते हुए आपको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही आसानी से ये अच्छे से बाइंड हो जाता है। ज़रूरत पड़ने पर आप एक दो टेबलस्पून पानी डाल सकते हो। ये देखिए ये कितने अच्छे से बाइंड हो गया है।
अब हम एक छोटे से पोर्शन को हाथ में ले लेंगे और उसे थोड़ा लंबा लंबा सा रोल कर लेंगे।
आप चाहे तो इसे गोल शेप में भी बना सकते हैं, मैं इसे लंबा लंबा शेप दे रही हूँ।
ये देखिए इस तरह से हमें रोल कर लेना है। बाकी सभी को भी हम इसी तरह से रोल करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए सभी को हमने रोल करके रेडी कर लिया है। मसाला भी हमारा अच्छे से भून चुका है। तब हम इसमें टू टेबलस्पून मलाई ऐड करेंगे। ये मलाई मैं यहाँ पर घर के दूध से निकाली हुई यूज़ कर रही हूँ। मलाई यहाँ पर यूज़ करने से मेथी में जो कड़वाहटपन होता है ना, वो नहीं लगेगा और हमारी ग्रेवी में एक अच्छी सी रिचनेस आएगी। एक मुट्ठी मेथी जो मैंने निकाल के रख दिया था वो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी।
इन सभी चीज़ों को मिला लेंगे।
मेथी को मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट हम इसे पकाएंगे। मसाला तो हमारा पहले ही अच्छे से भून चुका था, मेथी भी अभी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को हमें हाई पे रखना है। जैसे हमारी ग्रेवी को उबाल आता है तब हम इसमें ये रोल्स डाल देंगे। सभी रोल्स को डालने के बाद इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे 10 मिनट तक पकने देंगे। ढक के देर में रोल्स पक भी जाएंगे और सॉफ्ट भी हो जाएंगे। ये देखिए 10 मिनट के बाद जब हम लिड हटाकर देखते हैं तो हमारे रोल्स साइज़ में भी थोड़े बड़े हो चुके हैं। इसका मतलब कि हमारे रोल्स अंदर से भी अच्छे से पक चुके हैं।
ये हल्के से फूले हुए दिखेंगे। ग्रेवी में रोल्स डालने के बाद 10 मिनट लगे इसे पकने के लिए। 10 मिनट के टाइम में रोल्स पक भी जाते हैं और सॉफ्ट भी हो जाते हैं।
तो हमारी methi ki new recipe बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। रोज़ रोज़ की सब्ज़ी खाकर अगर आप बोर हो चुके हैं तो इसे बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएंगी। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ। मैं मिलती हूँ आप लोग को इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।